श्री गिनेश गिर्जासमन मंगल मौन सुझान कहते ओदादास तुम देव भ्यवर्दान जो गिनेश ची भगवान कीज़े मा भगती माता कीज़े आईए जानते हैं दुर्वा क्या है दुर्वा को हम हिंदी में दूप भी कहते हैं हिंदू धरम में हर तरह की पूजा में इसका उप्योग अनिवारय माना गया है पर कम ही लोग चानते हैं कि आखिर इस दुर्वा का इतना महतव क्यों है ऐसे में आज हम आपको एक पुरानिक कथा बताने जा रहे हैं जो इसकी उत्पत्ती से जुड़ी है इसी कथा में दुर्वा के महतव का रहसे भी छिपा हुआ है शायद ही ऐसी कोई पूजा हो जो दुर्वा के बिना संपन होती हो आम तोर पर लोग दुर्वा और घास को एक ही समझते हैं किन्तु ऐसा नहीं है दुर्वा घास का ही एक परकार है जो हरे रंग की होती है और पिठ्थी पर पैल कर बढ़ती है और कभी उपर नहीं उठती पुरानों के अनुसार दुर्वा की उत्पत्ती समुंदर मंथन से मानी गई हैं इसे समुंदर मंथन से निकले 84 अन्यरतनों में से एक माना जाता है कथा क्या अनुसार समुंदर मंथन करते समय जब देव और द्यत्य ठकने लगे तो उसे जारी रखने के लिए श्री हरी ने मंदराचल परवत को अपनी जंगा पर रख लिया और स्वम समुदर मन्थन करने लगे मंदराचल की रगड से शिरिहरी की जांक का एक रूम तूड गया और उसी से दुर्वा का जनम हुआ नारायन के शिरित का भाग होने के कारण ये परम पवितर कहलाई जब अमरत प्रात होने के बाद समुदर मन्थन का स्मापन हुआ तो नारायन ने मोहिनी रूप धारन कर लिया और कुछ समय के लिए अमरत को इसी दुर्वा पर रख दिया अमरत का स्परश होने से इसकी पवितरता और बढ़ गई और ये बनस्पति अमर हो गई इसी लिए दुर्वा ही एक ऐसी बनस्पति है जो किसी भी प्रस्तिती में बिना किसी की सहयता के स्वम भढ़ सकती है इसे अमरता, अनन्ता, गोरी कई नामों से भी जाना जाता है सनातन धरम में कोई भी मांगलिक कारय बिना हल्वी और दुर्वा के पूरा नहीं माना जाता हिंदु धरम के अनुसार हफ्ते का हर एक दिन किसी न किसी भगवान को समर्बित है सनातन धरम में बुद्वार का दिन देवताओं में प्रतम पुझ्य भगवान श्री गनेश को समर्बित है मानता है कि सर्धा पुर्वक इस दिन गनेश जी के निमित, व्रत और पूझा करने से भगतों के सारे संकट दूर हो जाते है एवम गनेश जी भगतों की सभी मनोकामनाय पूरुन करते है श्री गनेश जी को दुर्वा अत्यंत प्रिय है बुद्वार के दिन भगवान गनेश जी को दुर्वा अर्पित करने से वे भवती सिघर परसन हो जाते है बिना दुर्वा के भगवान गनेश की पूजा अधूरी मानी जाती है लेकिन आपके मन में स्वाल उठता होगा कि आखिर गनेश जी दुर्वा से इतने प्रसन क्यूं होते हैं तो आईए जानते हैं क्या है इसके पिछे की पुरानिक कथा साष्तरों में वड़नित एक पुरानिक कथा के अनुसार प्राचिन काल में अनला सुर नाम का एक देत्य था उसके उत्पासे धर्ति और स्वर्ग परत्राई था इमच्य हुई थी अनला सुर एक ऐसे देट्य था जो रिशी मुनियों और साधान मुर्शों को जीवित ही निगल जाता था इस देट्य के अत्याचारों से त्रस्त होकर इंदर सही सभी देवी देवता रिशी मुनि भगवान शिव से विंती करने पहुंचे उन्होंने प्रातना की कि किसी भी तरह से अनला सुर के आतंग को समाप्त करें तब भगवान भोले नाथ ने समस्देवी देवताओं और मुनि रिश्यों की प्रातना सुनकर उन से कहा कि देट्य अनला सुर का नास केवल श्री गनेश ही कर सकते हैं फिर सभी देवों की प्रातना पर गनेश जी ने अनला सुर्प को निगल लिया, तब उनके पेट में बहुत जलन होने लगी, इस प्रेशानी से निपटने के लिए कई परकार के उपाय किये गए, लेकिन उपाय कारगर नहीं हुआ, उसी समय कश्या प्रिश्री ने दुर्व गनेश जी पर दुर्वा चड़ाने की परंपरा की शुरुआत हुई, बोलो गनेश जी महगवाने की जै, गनेश पुरान में एक और भी कथा पर चलीते हैं, गनेश पुरान की एक अन्य कथा के अनुसार, एक बार एक चंडाली और एक गधा, गनेश मंदीर में जाते हैं और वे कुछ ऐसा करते हैं कि उनके हातों से दुर्वा गनेश जी के उपर गिर जाती है। गनपती जी इस से काफी प्रेसन होते हैं और दोनों को ही अपने लोक में स्थान देते हैं। ये तो सभी जानते हैं कि गनेश जी दुर्वा भूत पसंद करते हैं। लेकिन गनेश चतूर्थी पूजा के समय इस दुर्वा का इस्तेमल जरूर किया जाता है लेकिन पूजा के इलावा दुर्वा के फायदे अंगनित होते हैं आयूर्वेद के अनुसात दुर्वा के ओश्दी गुनों के कारण ये कई तरह की बिमारियों के लिए उपचार के रूप में इस्तेमाल करते हैं दुर्वा सिर्दर्द, आँखो का दर, नकसीर, उल्टी जैसी बिमारियों के लिभुत फैदे मन्द साबित होता है इसके अलावा दुर्वा से जीवन में व्याप्त संकटों को विदूर किया जा सकता है अगर आप आर्तिक तंगी या पारिवारिक कलह से प्रेशान है तो आप दुर्वा से ये उपाईत होश्य करें धार्मिक मानेता है कि यदि कोई व्यक्ति किसी बिमारी दरीदर्ता या किसी और संकट से जूज रहा है तो सच्चे मन से गनेश जी की पूजा करके दुर्वा अर्पित करने से उसे इन सभी समस्याओं से जल्दी ही चुटकारा मिल जाता है बुद्वार के दिन गनेश मंदिर में दुर्वा की ग्यारा गाठे चड़ाने से गनेश जी परसन होते हैं और बुद्धो श्माप्त हो जाता है बलो गनेश जी भगवाने की जै मा लक्ष्माता की जै